भारत में ऐसे कई पुराने मंदिर हैं, जिनका इतिहास अती प्राचीन है। इनकी सुन्दर्ता और प्रसिध्धी आज भी बरकरार है। आईए जाने इन मंदिरों के बारे में। नमबर पांच, श्री रंगनात स्वामी मंदिर तमिलनाडु के तिरुचिरापली में स्थित श्री रंगनात स्वामी मंदिर भगवान विश्णु को समर्पित एक विशाल वप्राचीन मंदिर है। ये मंदिर 108 दिव्य मंदिरों में से एक है। दक्षिन भारत के सबसे खूबसूरत और भव्य मंदिरों में शामिल इस मंदिर को छठी और नुवी शताब्दी के बीच बनवाया गया था यह लगभग 156 एकड में फैला हुआ है जिसे दुनिया का सबसे बड़ा हिंदू मंदिर भी माना जाता है इसकी सुंदर्ता देखने योग्य है नंबर चार द्वारकाधीश मंदिर भगवान श्री कृष्ण को समर्पित द्वारकाधीश मंदिर को जगत मंदिर के नाम से भी जाना जाता है गुजरात में मौजूद इस मंदिर को चार धाम यात्रा में शामिल किया गया है ऐसा माना जाता है कि यह मंदिर लगभग 2500 साल पुराना है यह इतना पुराना है कि इस मंदिर की चर्चा पुरातात्विक तथ्यों में भी देखने को मिलता है यह मंदिर पांच मंजिला है जिसमें लगभग 72 खंभे हैं इस मंदिर की विशालता अती प्राचीन है नंबर 3 चेननाकेशव मंदिर करनाटक करनाटक के बैलूर में स्थित चेननाकेशव मंदिर होलस काल में बनाया गया है यगाची नदी के किनारे स्थित यह मंदिर ग्रविड शैली पर अधारित है विश्नु भगवान को समर्पित इस मंदिर की दीवारों पर पौरानिक के पात्रों का चित्रांकन किया गया है इसकी संग्रचना इतनी भव्य है कि इसे भारतिय पुरातत्व सर्वेक्षन द्वारा मान्यता दी गई है इसके तीन प्रवेश्ट द्वारों में से पूर्वी प्रवेश्ट द्वार सबसे अच्छा माना जाता है इस मंदिर को विजयनगर के शासकों द्वारा चोलों पर उनकी विजय को दर्शाने के लिए बनाया गया था नमबर तीन दिलवाडा मंदिर राजस्थान राजस्थान के सिरोही जिले के माउंट आबू नगर में स्थित दिलवाडा मंदिर पांच मंदिरों का समूह है जिसका निर्मान ग्यारहवी और तेरहवी शताबदी के बीच हुआ था जैन धर्म को समर्पित यह मंदिर में 48 स्थम्भ हैं जिनमें रित्यांगनाओं की बनी आकरितिया हैं जो सबको अपनी और आकर्षित करती हैं इस मंदिर की निर्मान कला अति उत्तम और दर्शनिय है यहां मंदिर जैन धर्म के सबसे सुन्दर तीर्थ स्थलों में शामिल है नमबर एक ब्रहदेशवर मंदिर, तमिलनाडू, तमिलनाडू के तंजौर में स्थित ब्रहदेशवर मंदिर हिंदूओं का एक प्रसिद्ध प्राचीन मंदिर है भगवान शिव को समर्पित इस मंदिर को एक हजार दो ईस्वी में चोल शासक राजाराज चोल प्रथम ने निर्मान करवाया था यह मंदिर द्रविड शैली का अनूठा उदाहरण है इस मंदिर के शीर्ष की उचाई 66 मीटर है इसकी प्रसिधी को देखने लोग मीलों दूरी का सफर तै करते हैं यह मंदिर अपने समय में विश्व की विशालतम संरचनाओं में गिना जाता था